नमस्ते आपका स्वागत है आपके फेवरेट चैनल दे इंचिंट्स पे मैं हूँ डॉक्टर गोश और मैं आपके लिए जो वीडियो लाया हूँ ये वीडियो की बहुत डिमांड थी मेरे काफी सब्सक्राइबर्स से मेरे काफी सब्सक्राइबर्स मुझसे पूछते थी गुरुजी हम ऐसा क्या करें ताकि इस टख मार्केट में भी हमें आराम से नई मन पसंद नौकरी हमें मिल जाएं lot of my subscribers have put forward this request and therefore today I am sharing with you a powerful remedy for getting a new job as per your liking पर इससे पहले कि मैं आपके साथ ये उपाय शेर करूँ मैं आपको अपने बारे में और अपने चैनल के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ आज हमारे चैनल पे 2,600 से अधिक सब्सक्राइबस है we have got over 382 videos already uploaded and 87,000 views I wish to thank all my subscribers, thank you subscribers but for those of you who have not yet subscribed or have come on to the very first time to my channel I want to share with you that what I bring for you on this channel is the very essence concentrate and extract of my 25 years of research into the ancient sciences of astrology, numerology and vastu and I assure you if you follow the tips which I am sharing with you on this channel in multiple videos your life will be filled with good health, good fortune, prosperity you will enjoy business and career development and you will enjoy harmless relationships and peace of mind with your near and dear ones therefore please subscribe to the channel नहीं इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप मेरे वीडियो को like कीजिए और share कीजिए ताकि आपके दोस्त और बंदुगन भी इस information का फायदा उठा सके और उनकी जीवन भी सुक में हो चलिए बढ़ते हैं आज की उपाय क्यों कहा जाता है कि आज का मार्केट काफी टफ है कॉम्प्टिशन बहुत ज्यादा है और नौकरी की पीछे होड लगी हुए लोगों की कि नौकरी चाहिए पर नौकरी बहुत कम लोगों को मिलती है अब आज की कॉम्प्टिटिव जवाने में मेरे सब्सक्राइबर्स मुझसे पूछते हैं गुरी जी हमें कुछ ऐसा उपाय बताईए ताकि हमें हमारी मन चाहिए नौकरी मिल जाए तो लोगों के इस डिमांड को सुनते हुए मैंने सोचा क्यों ना एक उपाय शक्तिशाली उपाय जो लोगों की बहुत मदद करेगा वो आप लोगों के साथ शेर किया जाए इस उपाय को आपको रवीवार के दिन ही करना है आपको करना क्या है आपको रवीवार के दिन ब्रह्म मुहरत में उठना पड़ेगा जो नॉर्मली चार से छे बजे की बीच में होता है फिर आप सनान करने समय उसके अंदर थोड़ी सी हल्दी सनान के पानी में डाल दीजे और सनान करने के बाद जाके अपने इस जेर से पूजा कीजे आपका पूज़ा होने के बाद आप थोड़े से सरसों के बीज एक स्पून सरसों के बीज लीजे और उसे पानी में दाल दीजे ये सरसों के बीज और पानी को आप एक तामबे के पात्र में दालिए और फिर जाके सवरे छे और आड़ बेजे के बीच में ही उकते सूरेज को ये जल डालिए सूरेज से प्रातना करें कि ये आपको मन चाही नौकरी मिले और जल से जल मिले ये उपाय जो रविवार का उपार है आपको 41 डेस क्लिक करना है रविवार से शुरू कीजिए और 41 डेस तक कीजिए उससे ज़्यादा करेंगे कोई बात नहीं पर कम से कम 41 डेस आपको करना है और ये उपाय जब आप करेंगे आपको थोड़े दिन में ही ब्रहमान से इशारे मिलेंगे कि आपको बहुत सुंदर नौकरी बहुत ज़ग मिलने वाली है और आप देखेंगे कोची दिनों में जहां से आपको उमीद भी नहीं थी वहां से आपको इंटर्व्यू का कॉल आएगा और आपको एक बहुत सुंदर नौकरी मिलेगी ही मिलेगी यह मेरा विश्वास है यह उपाए बहुत ही शक्षिशाली है बहुत ही कारिगर है करके देखे आप चौक जाएंगे इसकी कारिशमता देखे लाविताओ इस कथे बहुत ignorロब्य आपको एह पहाँ दो करे मूलों थाएंग तवस मिलेगी जोहां सी विए को आपको powerful remedy for getting a new job and this is very effective works very quickly what do you have to do on Sunday get up during Brahma Moratam between 4 and 6 a.m. generally and have a bath in the bath water put termic powder haldi is able then put that in your bath water have a bath thereafter go to your puja room and play it to your it's there who are you believing saying that I seek your blessings thereafter take a teaspoon of mustard seeds put it in a copper pot and then put fresh water in the copper pot between 6 and 8 a.m. on Sunday offer this water consisting of mustard seeds to Surya Dev the Sun God and pray to him for his blessings so that you get a good opportunity good job very soon trust me my friends this remedy has to be carried out for 41 days continuously but within three four days you will start getting the confidence and indications from the universe that your luck and fortune is about to change and very soon you will get called for interviews from multiple places when you start attending these interviews you will have multiple offers in your hand and you will be able to choose a job which is best suitable for your temperament your capabilities it's a very powerful remedy for success for finding a new job try it and I'm then I'm sure you will come back to me and thank me for sharing this powerful remedy with you a very powerful effective remedy for getting a new job in the market friends I'm sure that you enjoy the videos and also benefit a lot from this informative videos where I share with you remedies for multiple problems in life lot of subscribers have got back and thank me for the information and the effectiveness of the remedies I wish to thank all my subscribers once again from the bottom of my heart thank you subscribers but for all those of you who have not yet subscribed let me share with you that what I bring on this channel is the very essence concentrate of my 25 years of research into the ancient sciences of astrology numerology and vastu I'm sure a graph is channel ko subscribe karengi to aapke zindig mein samridhi, swasth, aur khushiaan dher ho bhar bhar kya aengi you will enjoy care business and career development you will enjoy prosperity and enjoy harmless relationships and peace of mind therefore please do subscribe to the channel it to a channel and also I will also get you to explain to you because I want to request me to request to you that you please please my video's ko like karengi or share karengi to aakhi aneik logo ko a belha ho aineik logo ko a belha ho aeneik logo ko byla ho aepne dhosto and bhandu gun say share karengi jib yi information onke pats jayega उनकी लाइप भी बद लेगी और वो आपको आके खुट शुकरिया कहेंगे सो प्लीज शेयर कीजिए अपने दोस्तों और बंदुगन से मैं बहुत जल्द वापस आऊंगा और एक नए वीडियो के साथ पर जब तक हम मिलते नहीं वीडियो देखते रहिए और मेरी दिली तमन्ना है कि आप विश्वर खुशियां और स्वास्त प्रदान करें बहुत जल्द मुलाक्या धर्गी तब तक नमस्ते सुखी रहिए